आज हम बना रहे हैं gujiya, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है खाने में और त्यौहार आने वाले हैं तो सभी के घर में gujiya ज़रूर बनता है, चाहे दिवाली हो, होली हो, चाहे कोई भी त्यौहार हो। तो देखिए यहाँ पर मैं चाशनी वाला gujiya भी बनाई हूँ। हम खोआ भी घर में बना रहे हैं, आप चाहे तो मार्केट से भी खोआ ख़रीद सकते हैं, लेकिन घर में बने खोए का स्वाद ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। अगर खोआ कहीं पर नहीं मिल रहा है तो आप घर में ही बनाना सही रहता है। तो देखिए इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैं एक लीटर दूध को अच्छे से उबालना है। सबसे पहले उसमें मैं एक कटोरी में मलाई डाल रही हूँ चम्मच से। तो आप अगर मलाई नहीं है तो कोई बात नहीं, इस मलाई डालने से क्या होता है कि खोआ जल्दी बन जाता है। तो आप चाहे तो डाल सकते हैं और चाहे अगर नहीं है मलाई तो नहीं भी डालें, कोई इससे फ़र्क नहीं पड़ेगा। और यहाँ पर मैं दूध को थोड़ा गाढ़ा करने के लिए मिल्क पाउडर भी डाल लेती हूँ। ये आधा कटोरी है, आप कोई सा भी मिल्क पाउडर ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इसलिए इसका उपयोग कर रही हूँ कि हमारा जो दूध है वो थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा ना, तो खोआ जल्दी बन जाता है। तो इसे अच्छे से दूध में घोल के हम डाल देंगे। तो देखिए यहाँ पर अच्छे से इसे उबालना है, बहुत मतलब 20 मिनट कम से कम उबला है, तब जाके ये इस टाइप का गाढ़ा बैटर तैयार हुआ। ये देखिए हमारा खोआ बन चुका है। ये देखिए इतने अच्छे से ये बहुत सारा खोआ निकल गया इसमें से और बहुत ही टेस्टी, और पूरा घर दूध के महक से महक रहा था, इतना ज़्यादा इसका खुशबू आ रहा था। तो ये देखिए हमारा खोआ तो पूरा बन चुका है। अब चलिए हम आगे की प्रोसेस में। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले काट लेती हूँ काजू और बादाम, आप किशमिश भी यूज़ कर सकते हैं इसमें। सबसे पहले हम इसे बारीक बारीक काटेंगे। ये देखिए मैंने काट लिया है। अब मैं ले लेती हूँ एक पतीले में डेढ़ कप मैदा। मैदा से gujiya बहुत ही अच्छा बनता है, तो आप डेढ़ कटोरी भी ले सकते हैं और ग्राम में ये 250 ग्राम है। तो देखिए यहाँ पर मैं एक चम्मच भर के तेल डाल रही हूँ, इससे ना gujiya थोड़ा सा अच्छा बनता है। तो यहाँ पर देखिए मैं इसको सबसे पहले हम तेल को मिलाएंगे, फिर उसके बाद पानी डालेंगे। देखिए तेल को सब पूरे आटे में हमें अच्छे से मिलाना है, उसके बाद थोड़ा थोड़ा करके हम पानी डालेंगे, तब जाके हमारा ये ऐसा अच्छा सा आटा तैयार हो जाएगा। पानी बहुत कम ही डालना है शुरू में, क्योंकि पानी ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अब देखिए हम एक कढ़ाई चढ़ा लेते हैं, इसमें डाल देते हैं एक चम्मच घी डालेंगे। उसके बाद हम आधा कप सूजी डालेंगे। सूजी डालने से gujiya अच्छी लगती है और थोड़ा थोड़ा इसमें जो मॉइस्चर रहता है वो भी कम होता है। तो ये देखिए हम सूजी को एकदम सुनहरा होने तक भून लेंगे।
जब तक सूजी सुनहरा हो जाएगा उस उसके बाद डाल देंगे हम काजू और बादाम। इसको भी थोड़ा सा ही भूनना है, ज़्यादा नहीं भूनना है। ये देखिए, आप चाहे तो अलग से भी घी डाल के भून सकते हैं काजू बादाम को। और यहाँ पर मैं आधा कप नारियल का बुरादा है, जिसे खोपरा भी कहते हैं, उसे ले लेती हूँ और इसे भी अच्छे से मिला के भून लेती हूँ। तो ये देखिए, ये हो चुका है। अब इसमें हमें एक चम्मच डाल देते हैं हम इलायची पाउडर। तो ये देखिए, मैं इसे डाल देती हूँ। उसके बाद मैं डालूँगी इसमें एक कप खोआ डालेंगे। अब जो हमने खोआ बना के रखा था ना, वो इस कप में एक कप है, समझ लीजिए। अब देखिए, मैं इसे सबको अच्छे से मिला लेती हूँ। इसको पूरा मिक्स करना है हमें। इस टाइम हम गैस को बंद कर देंगे और सबको अच्छे से मिला लेंगे। जब ये मिल जाएगा उसके बाद हम डालेंगे तीन चम्मच में शक्कर पीसा हुआ डाल रही हूँ। आप चाहे तो और ज़्यादा शक्कर डाल सकते हैं इसमें, आप जितना मीठा खाना चाहते हैं। अब देखिए बहुत अच्छे से रेडी हो चुका है गुजिया के अंदर की फीलिंग्स। अब हम इस आटे को अच्छे से मिला लेते हैं पहले और उसके बाद इसका लोई तोड़ लेंगे। जैसे पूड़ी का लोई तोड़ते हैं वैसे ही हम छोटा-छोटा तोड़ लेंगे। हमें इसे पतला ही बेलना है, मोटा नहीं बेलना है। हम इसमें बड़ा-बड़ा बनाने के लिए मैं थोड़ा सा इसको अच्छे से पहले बेल लेती हूँ। उसके बाद इसमें डालेंगे आ, ये जो मसाले बनाए थे गुजिया के, इसे डाल लेते हैं और इसे हम थोड़ा सा पानी लगाएंगे इसके ऊपर और इसको ऐसे बंद करके और ये जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसको निकाल देंगे। ये बन गया हमारा गुजिया। ये देखिए कितना आसान है ये इसे बनाना। आप चाहे तो हाथ से भी मोड़ मोड़ के बना सकते हैं, लेकिन इसमें थोड़ा डिज़ाइन शेप में रहता है सभी का, इसीलिए आप सांचे का ही उपयोग कीजिए, बहुत अच्छे से बन जाता है। तो यहाँ पर मैं दूसरा भी बना के दिखाती हूँ आपको। ये देखिए, इसको हम लगा लेते हैं सांचे में और यहाँ पर इसे डालते हैं। ये देखिए, उसके बाद हम इसमें पानी लगाएंगे और इसे हम बंद कर देंगे। ये देखिए, ये हो चुका है। इसी तरह हमें सभी को बनाना है। उसके बाद एक कढ़ाई चढ़ा लेंगे, उसमें हम तेल डाल लेंगे। आप चाहे तो घी का भी उपयोग कर सकते हैं, तेल का भी उपयोग कर सकते हैं। तो ये देखिए, हम इसमें गुजिया डाल देते हैं। तेल आ चुका था। ये देखिए, अब हमें दो तीन और गुजिया इसमें डाल देते हैं क्योंकि जगह है इसमें।
ये देखिए ये हो चुका है। अब इसे हम कम गैस में सेकेंगे। जब थोड़ा सा सिक जाएगा तब थोड़ा सा फ्लेम बढ़ाएंगे, नहीं तो हम कम में ही सेकेंगे, बहुत जल्दी सिक जाता है ये। अब देखिए हम इसे निकाल लेते हैं। इसी तरह हमें सभी gujiya को सेक लेना है। बहुत ही स्वादिष्ट gujiya बनती है। आप चाहे तो सूजी अगर नहीं डालना चाहते तो बिना सूजी के भी ये बन जाता है, खोआ से भी बनता है। खोआ में ड्राई फ्रूट्स डाल के आप बना सकते हैं, लेकिन सूजी डालने से हमें थोड़ा सा ये रहता है कि थोड़ा दिन अच्छे से ये चल जाए, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि हम एक हफ्ते या पंद्रह दिन रखना चाहें ना खोआ से, तो ये नहीं रह पाता, इसीलिए हम थोड़ा सा सूजी डाल लेते हैं कि थोड़ा दिन ठीक से रहे ये। आ, ये देखिए सभी gujiya हमारी सिक चुकी है और बन गई है हमारी बहुत ही स्वादिष्ट gujiya. तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी हमें ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और अभी होली आने वाली है तो आप सभी बनाइए, खाइए और एंजॉय कीजिए। देखिए तोड़ के दिखा रही हूँ मैं, बहुत ही क्रिस्पी बना था ये। ऊपर से आप अगर चाशनी वाला बनाना चाहते हैं ना तो चाशनी बनाइए एक तार की, मतलब एकदम जैसे हम कई बार चाशनी बनाते हैं ना, सेम वैसे ही बनाना है। वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा करके मैं नहीं बताई चाशनी का। अब ऊपर से आप चाशनी ऊपर से भी डाल सकते हैं, अंदर इसे डाल के निकाल भी सकते हैं। ये बन गया हमारा gujiya. Thank you, bye.